गुजरात विधानसभा चुनाव में शंकर सिंह वाघेला भी ताल ठोक रहे हैं। शंकर सिंह वाघेला ने जन विकल्प मोर्चे ने 130 से ज़्यादा सीटों पर उम्मीदवार खड़े कर दिए हैं। हालांकि वे इस बात से इनकार करते हैं कि गुजरात का चुनाव उनकी प्रतिष्ठा का प्रश्न है, बल्कि यह दावा करते हैं कि गुजरात की राजनीति में उन्होंने एक नया प्रयोग किया है और यह भी दावा करते हैं कि वही किंग मेकर होंगे और उनके समर्थन के बिना गुजरात की अगली सरकार नहीं बनेगी। शंकर सिंह वाघेला ने कहा है कि वह लंबे समय तक जनसंघ और अब बीजेपी में रहे हैं और उसके बाद कांग्रेस में भी रहे हैं, लेकिन दोनों पार्टियों का चरित्र एक है। दिल्ली में आला कमान बैठकर सारे फैसला करता है। दोनों पार्टी में लास्ट समय तक टिकट का वितरण नहीं होता और कार्यकर्ता आपस में एक दूसरे के खिलाफ गाली गलौज करते हैं। इस आला कमान कल्चर से दुखी होकर उन्होंने कांग्रेस छोड़ी और वह राजनीति में एक नए ट्रेंड सेट करने जा रहे हैं कि बर्बाद हो जाऊंगा लेकिन बीजेपी में नहीं जाऊंगा। साथ ही शंकर सिंह वाघेला कहते हैं कि कांग्रेस उनके ऊपर गलत आरोप लगा रही है और उनका बीजेपी से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने कहा है कि उनके और उनके बेटे के बारे में सोची समझी रणनीति के तहत भ्रम फैलाया गया है। उनका कहना है कि बीजेपी तो उनके बेटे महेंद्र सिंह वाघेला को टिकट दे रही थी, लेकिन उनके बेटे को बीजेपी में जाने से रोक दिया। वह सिर्फ एक दिन बीजेपी दफ्तर गया था क्योंकि बीजेपी नेताओं ने उनकी सीट पर उसे प्रत्याशी को लेकर सलाह मांगी थी और इससे ज़्यादा महेंद्र का बीजेपी से कोई लेना देना नहीं है। हम आपको बता दें कि शंकर सिंह वाघेला कहते हैं कि 20 साल पहले जब वह मुख्यमंत्री बने थे तो उस वक्त ही उन्होंने फैसला किया था कि वह अपनी गाड़ी पर लाल बत्ती नहीं लगाएंगे। उनका दरवाज़ा हमेशा आम जनता के लिए खुला रहता है और जिस तरह का प्रयोग करके आम आदमी पार्टी दिल्ली में सत्ता में आई, उसी तरह की रणनीति की शुरुआत उन्होंने 20 साल पहले की थी और अब वह स्वतंत्र है, लिहाजा दोबारा वह आम जनता पार्टी शुरू करने जा रहे हैं। शंकर सिंह वाघेला यह दावा कर रहे हैं कि उन्होंने कांग्रेस और बीजेपी के किसी भी कार्यकर्ता या किसी भी बागी को टिकट नहीं दिया, बल्कि जिसको चुनाव लड़ना था वह लोग खुद उनके पास आकर उनकी पार्टी का सिंबल लेकर गए। शंकर सिंह वाघेला यह भी दावा करते हैं कि स्वच्छ छवि और ईमानदार लोगों को उन्होंने चुनाव मैदान में उतारा और अब फैसला गुजरात जनता करेगी। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SwenToday।
हमारे और नए अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकन ताकि कोई वीडियो मिस ना हो।